चलिए तो दोस्तों, चलिए दोस्तों स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर। wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, एक बार जल्दी से कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा, आवाज़ आ रही है आप सभी को? ऑडिबल हूँ मैं आप सभी को? जल्दी से बताएं आवाज़ आ रही है, है ना? फिर स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को और आज SSC MTS की धमाकेदार रिवीजन आपको कराने वाले हैं, है ना। कोई कमी नहीं रहनी चाहिए भाई जब आप SSC MTS का exam देने जाओ, ठीक है। इतना तो हम करने की कोशिश कर रहे हैं अपने एंड से, ठीक है। बाकी आप पे डिपेंड करता है कि आप कितनी रिवीजन करते हैं, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ सिलेबस is there, ये सिलेबस है आपके सामने, सौ चैप्टर, जिसने ये नहीं पढ़ा उसने कुछ नहीं पढ़ा मेरे भाई, ठीक है। ये मेरे Telegram Aman sir wifistudy official पे अवेलेबल है, बस आप मेरे टेलीग्राम पे जाएंगे Aman sir wifistudy official पे, आपको पूरे सौ चैप्टर अवेलेबल रहेंगे, ठीक है, पूरे सौ चैप्टर अवेलेबल रहेंगे और ये पढ़ने भी हैं, ठीक है, इसमें कोई कमी नहीं रहनी चाहिए, आप अपने एंड से इसको कवर करें, ठीक है। चलिए बाकी आप अनअकैडमी बहुत अच्छे मौके दे रहा है, देख रहे हो ये फीस और कितनी कम होगी, ये जो फीस है, ठीक है, और कितनी कम होगी, तीन हज़ार सात सौ के आसपास। फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट था, twenty five percent LIVEAMAN code से एक साल एक्स्ट्रा सब कुछ आपको मिल रहा है। किसमें? अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन में, ये नए नए बैचेस में, जैसे ये नया बैच आया है सत्ताईस तारीख का, इसमें आप जुड़ोगे तो आप आइकोनिक सब्सक्रिप्शन लोगे एसएससी गोल में, लाइव अमन कोड से टेन परसेंट की जगह ट्वेंटी फाइव परसेंट डिस्काउंट है, प्लस अनअकैडमी का डिस्काउंट। चलिए आप स्टार्ट करते हैं सेशन। देखो रिवीजन तो है लेकिन टेस्ट फॉर्म में कराया जाए। मैं अगर आपसे कहूँ कि आपको सिर्फ और सिर्फ पहले पांच में से पांच लाने हैं, फिर छः में से छः लाने हैं, फिर सात में से सात लाने हैं, फिर आठ में से आठ लाने हैं, फिर नौ में से नौ लाने की कोशिश करनी है, फिर दस में से दस लाने हैं। पांच चैलेंज होंगे आपके सामने, पांच में से दो चैलेंज क्रॉस कर दोगे, सिर्फ दो चैलेंज। जल्दी से एक बार यस लिखना कि सर हाँ दो चैलेंज आराम से निकाल देंगे। जल्दी से एक बार यस लिखना कि सर दो चैलेंज तो आराम से निकाल देंगे, एक बार ही लिखिए। स्टार्ट करें फिर, है ना। चलिए तो स्टार्ट कर रहे हैं, पांच में से पांच, फिर छः में से छः, फिर सात में से सात, और ऐसे करते करते पूरे पांच चैलेंज हम अभी करेंगे और पांचों चैलेंज जो है आप क्रॉस कर सकते हो, ठीक है। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, अच्छे क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा, थोड़े से डिफिकल्ट है, थोड़े से आसान है, ठीक है, मतलब मिक्सअप कर रखा है मैंने क्वेश्चंस को। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने बताइए, लोनार लेक जो है ये कौन सी स्टेट में है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
बताइए लोनार लेक कौन सी स्टेट में है मेरे भाई? जितने भी बच्चे SSC MTS के हैं ना, या फिर अन्य कोई भी exam है, जल्दी जल्दी आंसर दो ना भाई, ठीक है। आंसर है महाराष्ट्र। पूरे सात मिनट में आपका पूरा पेपर होना चाहिए, पच्चीस क्वेश्चन अटेम्प्ट होने चाहिए सेवेंटी फाइव मार्क्स के, ठीक है। अगर एमटीएस की बात करूँ, दूसरा क्वेश्चन देखिए, बड़ा खतरनाक क्वेश्चन है, टारगेट है। मैं जितना रिवीजन हो सकता है वो सारा करा दूंगा, ठीक है। जो मैंने सालों साल पढ़ाया आपको, वो मैं आपको अभी दो तारीख से पहले रिवाइज करा रहा हूँ, बस आप देखते रहो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारा रिवाइज करा रहा हूँ। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो है टारगेटेड वन कब लॉन्च किया गया था, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि भैया उन्हीं को मिलेगा जो गरीब हैं, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है। एक बच्चा कह रहा है सर रिकॉर्डेड है, सर गुड मॉर्निंग नहीं बोले। गुड मॉर्निंग बच्चों, ये भी आपने सुना ही होगा, तो बस ठीक है, लाइव है। नाइनटीन नाइंटी सेवन इस क्वेश्चन का आंसर। रिकॉर्डेड तभी होता है जब मेरा टेस्ट सेवेंटी, पच्चीस क्वेश्चंस का हो, सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ दस मिनट का हो, वो टेस्ट होता है आपका। मैं बता के, मैं तीस तारीख को आपको टेस्ट करवाऊंगा, वो मैं पहले ही बता चुका हूं, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, दूसरे क्वेश्चन का आंसर नाइनटीन नाइंटी सेवन। तीसरा क्वेश्चन बताइए, रेवोल्यूशन जो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट होता है उसका रेवोल्यूशन कितना होता है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। देखो जियो स्टेशनरी मतलब अर्थ के चारों ओर घूमेगा मेरे भाई, है ना। अब जहाँ अर्थ के चारों ओर घूमेगा तो अर्थ जितना घूमेगा उतना ही वो भी घूमेगा, है ना। सिंपल सा फंडा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। Period of revolution of geostationary satellite is, ठीक है, ट्वेंटी फोर आवर्स। एक दिन में अर्थ में भी चौबीस घंटे और जो घूमने वाला है वो भी चौबीस घंटे, सिंपल सा है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। पांच क्वेश्चन ही करा रहा हूं पहले मैं, पांच क्वेश्चन में देखते हैं। देखो मैं ना मिक्सअप क्वेश्चन करा रहा हूँ, ज्योग्राफी, साइंस, हिस्ट्री, जो ऐसे तरीके से क्वेश्चन करा रहा हूँ जो आप ना पूरा रिवीजन कर पा रहे हो। अब बुद्धा को एनलाइटमेंट जो मिली थी वो कौन से पेड़ के नीचे, अभी तक तो पीपल का पेड़ लिखा ही नहीं, ठीक है भाई, ये थोड़ा सा मुश्किल है। अब बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। शाम को सात बजे ध्यान रखना, मैक्सिमम चैलेंज क्रॉस करेंगे शाम को सात बजे, सुबह तो कर ही रहे हैं। मैं आपको एसएससी रेलवे की क्लासेस ही कराता हूँ, सुबह कराऊंगा भी, लेकिन अभी थोड़े एक दो दिनों के लिए जो है थोड़ा सा एमटीएस पे फोकस। आंसर इस क्वेश्चन का फीकस रेलिगोसा इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए ताऊ देवीलाल स्टेडियम एक मल्टीपर्पज स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है, ये कौन सी स्टेट में है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। देखिए ये बड़ा आसान क्वेश्चन है, पांच में से पांच आए किसी के तो पास लिखना, ठीक है, है ना। आंसर क्या इस क्वेश्चन का, हरियाणा इस क्वेश्चन का आंसर है। पांच में से पांच लाए हो, नहीं लाए तो क्रॉस कर देंगे, फेल लिखेंगे, फिर छह में से छह लाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। एक एक नंबर का जो आप इजाफा लेने की कोशिश कर रहे हैं ना, इस पे आप भी काम करें, हम तो कर ही रहे हैं, आप भी करें। पांच में से पांच नहीं आ पा रहे तो छह में से पांच लाने की, छह में से छह लाने की कोशिश करेंगे। चलिए तो ये क्वेश्चन हुआ।
हरियाणा। अच्छा नहीं, ऐसा करते हैं, जब पाँच में से पाँच नहीं आ रहा तो छः में से छः भी नहीं आ पाएंगे। अब छः में से पाँच लाने की कोशिश करेंगे, ये चैलेंज है। मैं चाहता हूँ कि आप पास हो, आप पास हो। छः में से पाँच लाने की कोशिश करनी है। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने बताइए, बड़ा अच्छे क्वेश्चन है। फाइनेंस कमीशन जो है कौन से आर्टिकल के तहत, फाइनेंस कमीशन जो होता है कौन से आर्टिकल के तहत होता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए। छह में से पांच, सिर्फ छह में से पांच, और भाई सब लेके आ सकते हो। मैं फिर सात में से सात, सात में से पांच का भी ऑप्शन दूंगा, ठीक है। आंसर क्या इस क्वेश्चन का? चलो तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का दो सौ अस्सी है, ठीक है। अभी फाइनेंस कमीशन पंद्रहवां चल रहा है ना, उस पर भी क्वेश्चन आ सकता है कि एन के सिंह है। बड़ा प्यारा क्वेश्चन, जैसे ऐसे कोर्ट वाले क्वेश्चन होते हैं। देखो अभी आप क्वेश्चन आसान कर रहे थे फाइनेंस कमीशन का, सबको पता है दो सौ अस्सी, बच्चा भी कर देगा दो सौ अस्सी। ये क्वेश्चन जिसमें एक स्टेटमेंट दे रखी है ना, uncontrolled pen serves but to destroy, ये किसने बोली थी ये स्टेटमेंट? अब ये क्वेश्चन जो है आपसे कोई पूछे रजिया सुल्तान के ऊपर क्वेश्चन तो आप सारे बता दोगे, ये क्वेश्चन बताओ तो बात बने, ठीक है। सिलेक्शन ऐसे ही क्वेश्चन से बनता है कि भैया आते हैं ये क्वेश्चन। आंसर इस क्वेश्चन का महात्मा गांधी जी, ठीक है। अब महात्मा गांधी जी इस क्वेश्चन का आंसर है। आधे से ज्यादा बच्चे तुक्के लगा रहे रविंद्रनाथ टैगोर, भाई रविंद्रनाथ टैगोर कैसे हो गया, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन देखिए, छह क्वेश्चन में से पांच क्वेश्चन सही होने चाहिए, आसान है। लिंगराज टेम्पल कहाँ पे, राजा रानी टेम्पल, लिंगराज टेम्पल, ये सब आसान है, ठीक है। बीच बीच में एक एक दो दो जो मुश्किल क्वेश्चन आ रहे हैं वो चैलेंज बनाते हैं, बाकी तो पेपर सबने देना। पच्चीस क्वेश्चन आपके अगर पेपर में आ रहे हैं तो पंद्रह क्वेश्चन तो आसान ही होंगे, सबको आते होंगे। गेम ये है कि पच्चीस में से बीस प्लस कैसे लाओगे। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, उड़ीसा इस क्वेश्चन का आंसर। चौथा क्वेश्चन देखिए, ऑयल ऑफ विट्रोल, नीला थोथा जो होता है वो केमिकल नेम उसका क्या है, नीला थोथा। आपने सभी ने सुना होगा नीला थोथा क्या होता है, C U S O four होता है, कॉपर सल्फेट, ठीक है, सी यू एस ओ फोर। एक तो ये ऑप्शन में दे रखा है, अच्छा इसमें ऑयल ऑफ विट्रोल दे रखा है, ब्लू विट्रोल नहीं दे रखा, ब्लू विट्रोल नहीं दे रखा, ये नहीं है C U S O four. Oil of vitriol का पूछा कि ये भी आसान क्वेश्चन है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, sulphuric acid S two S O four. आपसे क्वाइट पॉसिबल ब्लू विट्रोल का भी क्वेश्चन है, नीला थोथा, जो कि मैं अभी आपको बता रहा था C U S O four, वो भी आ सकता है क्वेश्चन, उस पर भी बन सकता है, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, पांचवा question, Barabati international cricket stadium कहाँ पे है बताइए, where is Barabati international cricket stadium located? देखो बरबाती इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो एक बार ना पहले लिखना आप में से कौन कौन एमटीएस की exam दे रहे हैं, एमटीएस का exam कौन कौन दे रहा है, क्योंकि मेरा बहुत टारगेट फोकस्ड है, दो तारीख तक पूरा फोकस है कि कोई भी क्लास कराऊंगा एमटीएस ही पढ़ाऊंगा, या फिर उसके साथ के exam जो हों वो आप पढ़ सकते हैं। कुछ बच्चे इसी वजह से क्लासेस को छोड़ रहे हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। जब जिस बच, जिस exam को लेके तीन चार महीने से मेहनत कर रहे हैं उस पर अगर हम अभी मेहनत नहीं करेंगे तो बात नहीं बन पाएगी। सभी एमटीएस जो भी और अन्य exam की तैयारी कर रहे हो वो भी देख सकते हो, फायदा तो होगा ही। उड़ीसा इस क्वेश्चन का आंसर है। छठा क्वेश्चन देखिए, बताइए बॉम्बे गोल्ड कप कौन से स्पोर्ट से संबंधित है? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बॉम्बे गोल्ड कप जो है, <clears throat> हाँ एक कैलेंडर और आ गया है, उस हिसाब से भी exam होने हैं, तैयारी करानी है हमने आपको, हम एसएससी की पूरी तैयारी करा देंगे आपको, रेलवे की पूरी तैयारी करा देंगे। आज gold is equal to hockey, छह में से पांच लाए हो, मैं तुम्हारा कितना जो है रेट डाउन करवा रहा हूँ। पहले पांच में से पांच पूछ रहा था, तुम वो नहीं पास कर पाए, फिर मैंने छह में से छह बोला, पास करा है फेल किया है? जल्दी से लिखो सारे, पास कियो या फेल कियो, जल्दी से बताइएगा। पास फेल, पास फेल, जल्दी से। स्कोर नहीं बताना, पास फेल होता है, जो जीता वही सिकंदर है, बाकी तो कुछ भी नहीं है। छह में पांच नहीं आए तो फेल हो। चलिए अगर आगे है तो और बढ़िया है। अब आपको पांच नंबर सिर्फ सात में से लाने में, हर एक बच्चे को इंक्लूड करने की कोशिश कर रहा हूं जो बच्चा अपने अपने लेवल पे काम कर सकता है। मे भी कुछ बच्चे छह में से पांच नहीं ला पा रहे तो सात में से पांच ला पाओ। करें स्टार्ट, let's see कि सात में से पांच कौन कौन ला पाता है, ठीक है। चलिए, और जिसके स्कोर पहले ही बढ़िया आ रहा है तो वो हाईएस्ट लाने की कोशिश करे। पहला क्वेश्चन, सात में से पांच लाना है। इंडिया और तुर्कमेनिस्तान के बीच में जो वाटर शेड है वो कौन सी रेंज है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन। थोड़े क्वेश्चन डिफिकल्ट होंगे, धीरे धीरे आपकी डिफिकल्टी लेवल बढ़ेगी, इसलिए मैं कह रहा हूं सात में से सिर्फ पांच लाने हैं क्योंकि डिफिकल्टी लेवल बढ़ेगी, ठीक है। इंडिया और तुर्कमेनिस्तान के बीच में कौन सा जो है शेड है, वाटर शेड, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। बेटा मैराथन नहीं लिखवा पाया क्योंकि मैं मैराथन कराऊंगा नहीं, मुझे लगा नहीं कि मैं मैराथन कराऊं। काराकोरम रेंज है जो ऊपर की तरफ पड़ता है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, क्योंकि ना मैं बस ये चाहता हूँ यूट्यूब पे आप आओ सिर्फ टेस्ट करने के लिए, बाकी आप सौ चैप्टर से जितना पढ़ सकते हो उतना पढ़ लो, क्योंकि आप छः घंटे मेरे साथ मैराथन में पढ़ो या किसी के साथ भी मैराथन में पढ़ोगे ना, उससे ज़्यादा तो आप सौ चैप्टर में से कंटेंट उठा लोगे, उसका दुगना तीन गुना कंटेंट आप सौ चैप्टर में से छः घंटे में पढ़ सकते हो। ध्यान रखना, यूट्यूब पे सिर्फ टेस्ट देने आना है और उसकी भी टाइमिंग फिक्स है, सुबह नौ शाम को सात, ये दो टाइमिंग फिक्स है, बाकी मत आओ। आंसर क्या इस क्वेश्चन का, कौन सी नदी पर गांधी, ठीक है, गांधीनगर शहर है, ठीक है, गुजरात का। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, साबरमती नदी पर। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, बताइए लीवर की स्टडी से संबंधित, बड़ा आसान क्वेश्चन है, आपने डिसीज का नाम सुना होगा तो आप उस हिसाब से आंसर लगाओ। लीवर को डिस्ट्रॉय करता है कौन सा वायरस, ठीक है, अगर आपको पता है तो आप आंसर लगाओगे, ठीक है। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर कि भैया लीवर की स्टडी से संबंधित कौन सा है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का हेप्टोलॉजी, इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। चलिए चौथा क्वेश्चन देखिएगा, अगर एक मछली मछुआरे को मछली को मारना है तो वो कहाँ निशाना लगाए? ठीक है, बताइए। निशाने सटीक होने चाहिए तभी लगती है। ठीक है, चलिए बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। मछली को मारना है। अच्छा एक बात बताओ, कल मैंने अरुणाचल प्रदेश तक डाल दिया था, हर स्टेट कवर कर रहा हूं, साउथ है, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, सेंटर, हर एक स्टेट को मैं नो योर स्टेट में कवर कर चुका हूं और एक एक वीडियो मेरी टेलीग्राम पे अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट, आप देखें जरूर। नो योर स्टेट से सिलेक्शन होगा, दस नंबर पक्के करवाऊंगा, आपकी गारंटी है। आप मेरे नो योर स्टेट देख लो, दस नंबर मेरे मेरे एंड से मैं कंफर्म कहता हूं कि दस क्वेश्चन पक्के हैं। ठीक है, नो योर स्टेट से। ठीक है, फिश के नीचे, जस्ट नीचे मारना क्योंकि उसमें रिफ्लेक्शन होता है, जिस वजह से हमें नीचे मारेंगे तभी फिश पे जाके लगेगा। ठीक है, आसान क्वेश्चन था। पांचवा क्वेश्चन देखिए, बताइएगा। हाँ जी, आ, मुगल एम्परर मोहम्मद शाह का असली नाम क्या था? मुश्किल क्वेश्चन थोड़ा सा, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, बताइए जो मोहम्मद शाह उसका असली नाम क्या है। थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन आ गया, लेट्स सी, कमेंट करिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन का कि रोशन अख्तर, रोशन अख्तर जो है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। एक शॉ ने कहा है सर चलती हुई मछली को मारेंगे, अगर मछली रुक गई तो तुम उसको कभी मार नहीं सकते क्या भाई? ठीक है, चलती हुई मछली और रुकी हुई मछली का क्या है? ठीक है, मछली रुक के क्या करेगी, रेस्ट थोड़ा करेगी उसमें। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। छठा क्वेश्चन देखिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बड़ी बेसिक सी बात है यार। चालो डांस कहाँ पे होता है, जल्दी से बताइए कौन सी स्टेट में चालो डांस होता है, जल्दी से बताइए। चालो डांस कहाँ पे होता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, बताइए, आसान क्वेश्चन है। कहाँ चलो, कहाँ चलो, जल्दी से बताइएगा। अरुण आप चलो, मैं आता हूं। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? अरुण आप चलो, मैं आता हूं। ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन का, ठीक है, चलो डांस अरुणाचल प्रदेश इस क्वेश्चन का आंसर है। ये पता है मैं क्यों क्वेश्चन करा रहा हूं, कल मैंने नो योर स्टेट कराया, जो बच्चा एपी का वीडियो देखा होगा आठ मिनट का, सिर्फ आठ मिनट का वीडियो था, वो ये क्वेश्चन करेगा। नो योर स्टेट को बच्चे सोच रहे हैं कि किसी एक स्टेट के बारे में हम पढ़ लेंगे जो हमारी स्टेट है। बेवकूफ़ी मत करो किसी भी तरीके की, सारी स्टेट पढ़ो और उसके बाद कोई भी एग्जाम में जाओ। नो योर स्टेट की सारी स्टेट पढ़ो, फिर जीके का एग्जाम दे, जीके का जो पेपर होगा ना उस पोर्शन पे जाना एग्जाम में। मैं आपको बता रहा हूँ जहां पचास परसेंट आता ना वहां पे आपको नब्बे परसेंट आता होगा नो योर स्टेट की सीरीज देखने के बाद। इसलिए मैं वो उस पर ज्यादा मेहनत कर रहा हूँ, एक एक वीडियो डाल रहा हूँ, ठीक है, फायदा होगा आपको। सातवां क्वेश्चन देखिए, बताइए सिपत थर्मल पावर प्लांट जो है कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। सिपत थर्मल पावर प्लांट कौन सी स्टेट में है? सात में से पांच ला पाए हो, बताइए।
चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? सात में से पांच ला पाए हो, हर घर में सिफत होगी, ठीक है। आंसर है इस क्वेश्चन का छत्तीसगढ़। सात में से पांच ला पाए तो लिखो पास, नहीं तो लिखो फेल। और नेक्स्ट पे आते हैं, मैं चैलेंज को छोटा करता जा रहा हूं। सात में से पांच, अब आठ नंबर में से आठ में से लाने हैं, आठ में से पांच नंबर लाने। Let's see कि कौन लाता है, ठीक है। हर एक बच्चा आखिर तक अगर देखा जाए, लास्ट होगा दस में से पांच वाला भी, तो आप हर बच्चा पास होना चाहिए यार, ठीक है। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि हर बच्चा एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट प्लस वाला है हमारी क्लास में, क्योंकि दस में से पांच लास्ट होगा हमारा फिफ्टी परसेंट वाला, तो एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट प्लस वाले हो। अगर आप फिफ्टी परसेंट प्लस वाले भी ना, फिर तो आप बिल्कुल ही गए गुजरे हो, है ना। चल let's see, पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? हाँ जी, जो हमारी आंखों का जो कलर होता है ना, ठीक है, ब्लू आईज हिप्नोटाइज, मतलब सॉरी, जो आंखों का कलर होता है वो किस वजह से होता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कमेंट करिए जल्दी से बताइएगा, है ना। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से कमेंट करिएगा, वो किस वजह से होता है, को पिगमेंट जो होते हैं वो किस वजह से, इस क्वेश्चन का आंसर। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? हाँ बिल्कुल, कोई भी आंखें हो, ब्लू हो, गुलाबी हो, संतरी हो, पीली हो, नियॉन कलर हो, चमचमाता, ठीक है, आयरिस की वजह से होता है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, सलीम अली बर्ड सेंचुरी जो है कहाँ पर लोकेट है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बेटा पार्टिसिपेट करना, जितना रिवीजन हो सकता है करा रहे हैं, शाम को सात बजे और ज्यादा कराएंगे। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? सलीम अली बर्ड सेंचुरी कहाँ पे? तो आंसर है इस क्वेश्चन का गोवा में। आठ में से पांच लाने सिर्फ। तीसरा क्वेश्चन देखिए, पवित्रो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे? ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, पवित्रो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे? चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, बस ध्यान रखो, दो चीजें कर लो तो फायदा रहेगा। एक तो ये टेस्ट दे लो, सौ चैप्टर कर लो, नो your state कर लो, उसके बाद सब गजब। क्या सब गजब। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है असम इस क्वेश्चन का आंसर। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, चौथा क्वेश्चन, 90 माइल्स बीच जो है कहां पर है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कौन से देश में 90 माइल्स बीच है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो देखो 90 माइल बीच बड़ा फेमस है, उम्मीद है सबको पता है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ऑस्ट्रेलिया बता रहे हैं बहुत सारे बच्चे। चलिए तो ऑस्ट्रेलिया इसको बड़ा फेमस है 90 माइल्स बीच, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन देखिए, नेशनल कैपिटल थर्मल। ये स्टैटिक पोर्शन जो आ रहा है ना, ये आपको बर्बाद करता है पेपर में, क्योंकि स्टैटिक चीजें हम रिवाइज नहीं करते हैं, हमें करनी चाहिए एक बारी को। जो बैकअप है वो आपका स्टैटिक gk होता है, वो रिवाइज करके जाओ। हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी कहीं ना कहीं याद आ जाती है, ठीक है, लेकिन ये नहीं आता। आंसर है इस क्वेश्चन यूपी दिल्ली लगा के आते हैं बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर कहीं। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, छठा question, national education day, very very important question. हम नेशनल एजुकेशन डे मेरे भाई किस दिन मनाते हैं? इस क्वेश्चन का आंसर क्या?
बताइए नेशनल, जैसा तुम शाम को सात बजे माहौल बनाते हो ना, वैसा सुबह भी बनाने लग जाओ ना। शाम को सात बजे तुम बहुत डेडिकेटेड होते हो, वैसे ही अगर सुबह भी बनाने लग जाओ ना यार, बात बन जाए फिर, ठीक है। आप बनाते हो नहीं, बनाने की कोशिश करो। ग्यारह नवंबर इस क्वेश्चन का, तीन चार दिन ही तो पढ़ना है यार, अट्ठाईस, बाकी तो फिर कोर्स स्टार्ट हो जाएंगे और फ्री के कोर्स होंगे सारे। आंसर ग्यारह नवंबर इस क्वेश्चन का आंसर है। सातवां क्वेश्चन देखिएगा, नॉन मेटल, नॉन मेटल क्या जो इलेक्ट्रॉन को दे दे, है ना, ऑब्वियसली नॉन मेटल वही होगा। तो भैया नॉन मेटल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा? साइंस का एक अच्छा पैटर्न का क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा, आंसर क्या है कमेंट करिए। निर्मल को सौ चैप्टर मिला नहीं, हर जगह सौ chapter. Telegram channel Aman sir wifistudy official search करना, उसमें जाना और सौ चैप्टर देखना, ठीक है। आंसर इस क्वेश्चन का देखो, अब इसमें क्या कर रहे हो गलती, दो आठ पांच कहने का मतलब क्या, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? देखो अगर ये एक वाला है, ठीक है, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, सही है ये वाला, क्योंकि अगर इसका देखेंगे तो ये सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा, ठीक है। चलिए आठवां क्वेश्चन देखिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, तुक्का नहीं मारना उसमें, सोडियम वाला बता रहे हो तुम सारे। बताइए सत्रिया जो है कौन सी स्टेट का डांस फॉर्म है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। Metal gain electron and lose electron वाला कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए बस। बताइए क्षत्रिय आठ में से पांच लाए हो, क्योंकि ये क्वेश्चन आठ में से पांच का है, ठीक है। आंसर है इस क्वेश्चन का असम। आठ में से पांच लाए हो मेरे भाई, लाए हो तो लिखो पास। हर कोई धीरे धीरे पास हो रहा है, आप ना इसमें अपना ना लेवल समझ पा रहे हो कि मैं आठ में से पांच ला सकता हूं, एक बच्चा आठ में से आठ ला सकता है, ठीक है, एक बच्चा पांच में से पांच ला सकता है, इस तरीके का समझ आना चाहिए। अब देखते हैं नौ में से पांच ला पाते हो कि नहीं, जो फेल हो रहा है वो और पास होगा, धीरे धीरे पास होने के जो नंबर हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है। कोशिश करो सारे पास होना आज, ठीक है। चलिए अब हम करेंगे नौ में से पांच का चैलेंज, नौ में से पांच का चैलेंज करेंगे, फाइनल चैलेंज अलग ही होगा। अभी हम फिफ्टी परसेंट पे भी आएंगे। चलिए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने बताइए, नौ में से पांच नंबर लाने सिर्फ। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है ये कौन से, अगर मैं स्टार्टिंग से ही जो मेरे पहले जो मैं पच्चीस क्वेश्चन का कराता हूं ना, वो दस मिनट का क्यों कराता हूं, वो मैं पहले से बता के चलता हूं कि बेटा तीस तारीख को शाम को सात बजे पच्चीस क्वेश्चन का टेस्ट है, टाइम पे आना। जो बच्चे बीच में आते हैं उनको चैलेंज मिलता नहीं है पच्चीस क्वेश्चन का, वो फिर क्लासेस में ठीक है स्टेबल नहीं रहते। इसलिए आपके छोटे चैलेंज करा रहा हूं कि अगर आप अभी आए हो तो अभी के चैलेंज पे फोकस करो। The point is challenge, question नहीं है फोकस, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए पहला क्वेश्चन आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, पेरिस फ्रांस इस क्वेश्चन का आंसर है। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी कहां पे, पेरिस फ्रांस में है। वियना ऑस्ट्रिया में इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, बताइए कोलंबिया का कैपिटल करेंसी क्या है।
What is the Colombia capital currency? चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, आंसर क्या है? चलिए, जैसे कोलंबिया है, इसका कैपिटल करेंसी क्या है? ठीक है, आंसर है बगोटा और पैसो। मैंने नौ वाला, नौ में से पांच वाला चैलेंज स्टार्ट किया ना, हाँ ठीक है। चलिए तीसरा क्वेश्चन देखिए, बताइए आंसर क्या है। दुर्गापुर स्टील पावर स्टेशन जो है या प्लांट जो है, ये कौन सी स्टेट में है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, बिल्कुल डियर परमजीत होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, क्योंकि मैं तो जीएस कवर करा रहा हूँ। मैंने तो स्टार्टिंग के वीडियो में स्टार्टिंग में सिलेबस बताया होता है, सौ चैप्टर उसी को कवर कराता है। वेस्ट बंगाल दुर्गा माता की पूजा होती है यहाँ पे। चौथा क्वेश्चन देखिए, अब आया आपका आंसर, ये हो गया ना क्वेश्चन, ये हो गया, लेकिन आप बताइए आंसर। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है, ठीक है, इसके बाद मैं ना दोबारा नो योर स्टेट का एक वीडियो और डालूंगा, मैं बैक टू बैक सारे नो योर स्टेट डाल दूंगा। ठीक है, बारह नो योर स्टेट करा दिए मैंने, बारह स्टेट करा दिए, मैं आठ स्टेट और डालने वाला हूँ। आज भी दो नो योर स्टेट डालने वाला हूँ, टेलीग्राम पे सब अवेलेबल है, एक एक वीडियो देख लो। आंसर है इस क्वेश्चन का फ्रांस, इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, वही ठीक है, फ्रांस यानी कि पेरिस। बताइए इसमें से कौन सा एसिड सही मैच कर रखा है, कि मतलब जो प्रोडक्ट है उसके साथ उसका एसिड है, उसमें ये एसिड होता है। ठीक है, बताइए। अच्छा, नोट करेक्ट मैच लिखा हुआ है, आसान क्वेश्चन हो गया और ज़्यादा, क्योंकि ऑब्वियसली लेमन में तो सिट्रिक एसिड होता है। ठीक है, लेमन में सिट्रिक एसिड होता है, ये ऑक्सैलिक एसिड लिखा हुआ है, ये गलत लिखा हुआ है। बाकी turmeric, tartaric and formic and ये। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, छठा क्वेश्चन, बेटा फोकस करना चैलेंज पे। अच्छा, अभी जो मैं टेस्ट करा रहा हूं उसमें कौन कौन ये फील कर रहा है कि यार हाँ पास हो जाएंगे, हो रहे हैं, हो जाएंगे क्या हो रहे हैं। पिछले जो मैंने कराया पांच में से पांच, छह में से पांच, सात में से पांच, आठ में से पांच, कौन कौन उसमें पास हो रहा था एक बार लिखो पास। जो फेल हो रहा था वो लिखो फेल। जिसको लग रहा था कि हाँ डुएबल क्वेश्चन है कर लेंगे, ये आसान है क्रिकेट, इस क्वेश्चन का आंसर है। सातवां क्वेश्चन देखिएगा, बताइए एक बार ही बताइए, इंडसइंड बैंक, क्योंकि आज शाम को सात बजे जो होगा उसमें आप आसानी से पास नहीं हो पाओगे। मैं दो टाइप की क्लासेस रख रहा हूं, एक रख रहा हूं जिसमें आप बूस्टअप हो रहे हो सुबह नौ बजे कि यार हाँ पास हो पाएंगे, एक रख रहा हूं शाम को सात बजे जिसमें मैं आपको फेल कर दे रहा हूं जानबूझ के। इन दोनों के बीच में गैप आता है सात और नौ बजे के बीच में, सुबह भी लगा लो रात को भी लगा लो, दो गैप आते हैं, उसमें आपका सौ चैप्टर गेम खेलेगा, आप हंड्रेड परसेंट पास हो गए पेपर में। बस उस दो गैप में आप सौ चैप्टर के चैप्टर्स रिवाइज करो, ठीक है, ध्यान रखना।
आ रहा है नहीं आ रहा है मैटर नहीं करता है, अभी भी पढ़ना है, बहुत समय है अभी पेपर में। मुंबई इस क्वेश्चन का आंसर है। आठवां क्वेश्चन देखिएगा, विवेकानंद युवा भारती करिंगम स्टेडियम जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। विवेकानंद युवा भारती करिंगम स्टेडियम जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर है वेस्ट बंगाल। एक और क्वेश्चन देखिएगा, नौवां क्वेश्चन, नौ में से पांच लाओगे तो पास लिखना, और सभी पास होंगे अब, क्योंकि नौ में से पांच बोल रहा हूं, इट्स अराउंड मतलब सिक्सटी परसेंट के आसपास पूछता है। ऐसे ही अभी पचास परसेंट स्कोर भी लाके देखेंगे। मोस्ट डक्टाइल कौन सा है, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, एजीआई इस क्वेश्चन का आंसर है। अब देखते हैं नौ में से पांच लाए हो, पास हो रहे हो, लिखो पास फेल। अब फिफ्टी परसेंट चैलेंज, दस में से पांच नंबर लाने, सिर्फ दस में से पांच मेरे भाई, एक एक बच्चा पास होना चाहिए इस क्लास का, दस में से पांच नहीं ला सकते तुम। जल्दी से जल्दी से लिखो, दस में से पांच आएंगे क्या, दस में से पांच आएंगे क्या, जल्दी से एक बार लिखना पास फेल होने के बाद कि भैया दस में से पांच लाओगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है इसमें भाई, जिसको जल्दी हो वो जा सकता है। मैं अपने पूरे चैलेंजेस करवाता हूँ, मेरा फोकस इन चीज़ों पे रहता है, ठीक है, क्लास की ड्यूरेशन पे नहीं, वो मेरे को चैलेंज देखने कैसे मैं आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट अप करूँ, ठीक है, बस वही देखना है मुझे। चलिए देखते हैं, दस में से पाँच, पचास परसेंट ओनली, हर बच्चा पास हो। बताइए मोस्ट ह्यूमिड कॉन्टिनेंट कौन सा, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, चलिए आंसर क्या है। एक बच्चा कह रहा है इतने छोटे बच्चे भी नहीं है जो खेल खेल रहे हो, पेपर खेल ही है, छोटे बच्चों का ही होता है, बड़े तो तुम नौकरी ले चुके होंगे, ठीक है, तुम बच्चे ही हो जो खेल रहे हो, ठीक है, टेस्ट दो अच्छे से, खेल ही है ये। साउथ अमेरिका इस क्वेश्चन का आंसर है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, भीमबंद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। ये खेला जो खेल जाए, ठीक है, वही है असली खिलाड़ी, ठीक है, नहीं तो अनाड़ी ही बिना नौकरी के रहते हैं। बताइए, चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कमेंट करिए। भीमबंद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे, बिहार में। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, तीसरा क्वेश्चन बताइए, डिब्रूगढ़ कौन सी नदी के किनारे है, जल्दी से बताइए। सही बात है, छोटी बच्ची हो क्या। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, डिब्रूगढ़ कौन सी नदी के किनारे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? <laughs> चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का ऑब्वियसली ब्रह्मपुत्रा है, आसाम में है, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन, दस में से पांच तो हर एक बच्चे हैं। जब नेक्स्ट चैलेंज कराऊंगा ना, इसके बाद का जो चैलेंज होगा that will be a game changing challenge, वो कोई क्रॉस नहीं कर पाएगा। रिवर्स में चैलेंज होगा और वो चैलेंज बड़ा खतरनाक होगा। रिवर्स में चैलेंज मैं तीस मिनट के बाद कराता हूं, आपको भी बताया। चलिए world day of social justice जो है बीस फरवरी को ऑब्जर्व किया जाता है। छठा क्वेश्चन देखिए, दस में से पांच, संजीव राजपूत कौन से स्पोर्ट्स से संबंधित है? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। रिवर्स चैलेंज क्या होगा? पहले पांच में से पांच पूछे जाएंगे, फिर चार में से चार, फिर तीन में से तीन, फिर दो में से दो, फिर और लास्ट क्वेश्चन एक होगा, ठीक है, एक में से एक का। ये रिवर्स चैलेंज होता है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आंसर है इस क्वेश्चन का शूटिंग, इस क्वेश्चन का आंसर। सातवां क्वेश्चन देखिएगा, जो ब्रास है ये पीतल किसका अलॉय है, ये किसका बनेगा बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। मिश्रित जो धातु है अलॉय किसका बनना है? अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। फोकस मस्ट बी स्कोर, क्योंकि पेपर में स्कोर ही तो देखेंगे आपका, ये थोड़ी देखेंगे आप कितनी मेहनत की हो, कितने आंसर लगाए हो। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा। आज अट्ठाईस है, उनतीस, तीस, तीस तारीख का एक करना है चैलेंज, और दो चैलेंज मैं आपको एक तारीख को कराऊंगा, एक चैलेंज तो ठीक है, देखते हैं कितना हो सकता है। चलिए आंसर है जिंक कॉपर, इस क्वेश्चन का आंसर है। आठवां क्वेश्चन देखिएगा, आठवां क्वेश्चन, राजमाला एक हिस्ट्री है, कौन सी स्टेट, कौन सी स्टेट की हिस्ट्री है, इतिहास है राजमाला, ठीक है, इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ हिस्ट्री है, बड़ा मुश्किल क्वेश्चन, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। आप में से कौन कौन मेरे Telegram Aman sir wifistudy official पे जुड़ा हुआ है? Aman sir wifistudy official वाले पे, ठीक है, जिसमें ठीक है बहुत सारे बच्चे कनेक्टेड हैं, एक लाख प्लस ही होंगे, ठीक है। एक बार देख लेना, अगर जुड़े हो तो लिखो यस, ऑफिशियल वाले में जुड़े हो तो, नहीं जुड़े तो नो लिखो, ठीक है। जुड़ना है वैसे उसी में जुड़ना है, कंटेंट आपके लिए अवेलेबल रहेगा। त्रिपुरा इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, नौवा क्वेश्चन, बड़ा मुश्किल क्वेश्चन था ये वाला क्वेश्चन राजमाला का, ठीक है, राजमाला हिल्स बड़ी फेमस है। लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पे है, कौन सी स्टेट में? चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा? कुछ बच्चे सोचते हैं कि मैं टेलीग्राम पे ज़्यादा कुछ डालता नहीं हूँ, मैं इसलिए नहीं डालता, फालतू की चीज़ें ही डलती हैं, ठीक है, टेलीग्राम को एक्टिव रखने के लिए हम डालते हैं दो ही चीज़ें, पहला नो your state, जिससे मुझे लगता है कि बच्चों का क्वेश्चन बनेगा, दूसरा हंड्रेड टॉपिक की पीडीएफ या फिर क्लासेस का लिंक, वो भी उसी समय जिस समय लाइव क्लास है, सुबह नौ और शाम को सात, फालतू कुछ भी नहीं, बस उतना ही फोकस है, कम चीज़ों पे फोकस करो, बार बार फोकस करो, सिलेक्शन तभी होता है। आंसर है इस क्वेश्चन का उत्तर प्रदेश। एक और क्वेश्चन देखिए, दसवां क्वेश्चन देखिएगा, बताइए, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है और ये खतरनाक इतना है कि तुम पास हो रहे होगे ना तो फेल हो जाओगे इससे। बताइए, ब्लड शुगर लेवल को कम होने से कौन बचाता है? Hormone prevent the blood sugar level from getting too low, बहुत कम होने से बचाता है ब्लड शुगर लेवल को।
और यहां पे इस क्वेश्चन में असली पहचान होगी साइंस आती कि नहीं। मैं बता रहा हूं, इस क्वेश्चन में असली पहचान होगी कि साइंस आती कि नहीं। ये क्वेश्चन जिसका गलत हो रहा है ना, तुम मान के चलो तुम्हें साइंस नहीं आती, तुम्हें पांच नंबर छोड़ने हैं, नहीं तो तुम सौ चैप्टर में से साइंस के चैप्टर पढ़ के जाओ। पता है क्या हो रहा है, इधर बच्चे क्या लगा रहे हैं, इंसुलिन आंसर लगा रहे हैं। भाई ये इंसुलिन ब्लड शुगर लेवल को हाई होने से बचाता है, ठीक है, और उसका छोटा भाई ग्लाइकोजन उसे लो होने से बचाता है। ये डिफरेंस नहीं पता क्या? गया क्वेश्चन आपका, ठीक है। इंसुलिन बता रहे हो आंसर, दस में से पांच क्वेश्चन सही किए हैं, पास फेल लिखो। इसका इस, इस चैलेंज में इतनी डिफिकल्टी नहीं होती है पास फेल, लेकिन ये वाला क्वेश्चन था difficult. This was the game, ये था एक गेम। चलिए मैं आपसे चैलेंज स्टार्ट करा रहा हूँ, रिवर्स चैलेंज। मैं आपको पहले पांच में से पांच क्वेश्चन पूछूंगा। कितने? पांच में से पांच। एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ऐसे क्वेश्चन है जो मैंने अभी कराया है, ठीक है। Let's see कि कौन लाया है। बताइए, भीतरकनिका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे लोकेटेड है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Where is Bhitarkanika wildlife sanctuary located? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बताइए, भीतरकनिका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे लोकेटेड है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? तो मेरे भाई इस क्वेश्चन का आंसर है उड़ीसा। पहला क्वेश्चन हुआ। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, गौतम बुद्ध के बाद जो नेक्स्ट जो अवतार मानेंगे गौतम बुद्ध के बाद, वो किन्हें माना गया? बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा अच्छा क्वेश्चन कि गौतम बुद्ध के बाद जो नेक्स्ट अवतार माने गए, इनकारनेशन माने गए, वो कौन माने गए? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए। चलिए, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? नेक्स्ट इनकारनेशन जो है मैत्री को माना गया है। तीसरा क्वेश्चन बताइए, तजाकिस्तान की कैपिटल करेंसी क्या है? What is the, अभी चैलेंज रिवर्स में जा रहा है और ये जरूरी चैलेंज है। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए जल्दी से बताइएगा। चलिए बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। आंसर है इस क्वेश्चन का डिस्नम और सोमनी इस क्वेश्चन का आंसर है। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, हजार देवरी। ध्यान रखो, यूट्यूब एक सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन है बच्चों के लिए, अगर उसे बच्चे जो हैं लॉन्ग टर्म में यूज कर रहे हैं। आपको सिर्फ टेस्ट देने के लिए यूट्यूब यूज करना है, अगर नहीं इससे आगे पढ़ रहे हो तो आप नुकसान कर रहे हो अपना, ठीक है। ध्यान रखना, किताबों से अपने नोट्स से पढ़ना स्टार्ट कर दो और टेस्ट देने यूट्यूब पे आया करो, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? वेस्ट बंगाल इस क्वेश्चन का आंसर है। पांचवा क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है, परुपाली कश्यप कौन से स्पोर्ट्स से संबंधित है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताएगा। परुपाली कश्यप जो है कौन से स्पोर्ट्स से संबंधित है? इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। चलिए, जैसे ये क्वेश्चन अभी संजीव राजपूत पूछा था, सभी को बताइए, ये भी इंपॉर्टेंट है। परुपाली कश्यप पांच में से पांच नहीं आ पाएंगे क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन गलत हो गया। बैडमिंटन इस क्वेश्चन का आंसर बहुत बच्चे गलत कर रहे हैं। Let's see, पांच में से पांच आए हैं, नहीं आए तो लिखो फेल। पांच में से पांच नहीं आए तो लिखो फेल। पांच, अब चार में से चार लाने की कोशिश करते हैं एक बारी। Let's see कि चार में से चार आ रहे हैं कि नहीं, ठीक है, चार में से चार आ रहे हैं कि नहीं। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है? ठीक है, इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के हेडक्वार्टर जो है मॉन्ट्रियल कनाडा में है। दूसरा क्वेश्चन, इंदिरा प्रियदर्शनी स्टेडियम। एक एक क्वेश्चन दिमाग में बिठा दिया जाएगा, पेपर तक बैठा रहना चाहिए, उसके बाद खड़ा होकर चला जाए क्वेश्चन दिमाग से, कोई दिक्कत नहीं है। और ऐसा होता है, दिमाग से जो नॉलेज है ना चली जाती है, कर्ण की भी नहीं रही थी महाभारत में, समझ रहे हो, है ना। बस तब तक होनी चाहिए जब तक आपका युद्ध चल रहा है, यानी कि exam हो रहा है, ठीक है, तब तक तो रहे आपके पास, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंध्र प्रदेश इस क्वेश्चन का आंसर। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, ग्रीन रेवोल्यूशन किससे संबंधित है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का, इसलिए बार बार रिपीटेड रिवीजन करनी पड़ेगी आपको क्योंकि वो जरूरी है। वेट, इस क्वेश्चन का आंसर। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, नहीं करना है क्वेश्चन, बताइए फंडामेंटल राइट कौन सस्पेंड कर सकता है, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। डियर गुनगुन शर्मा, आपका जो नया बैच स्टार्ट होगा ना बेटा, तीन तारीख से स्टार्ट होगा। क्वाइट पॉसिबल बहुत सारे बच्चे मेरे टेस्ट दे दे के भी बोर हो चुके हैं, बट कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। रस्सी घिसती रहती है तो बोर हो ही जाती होगी, ठीक है, लेकिन घिसेगी तभी मजबूत होगी। टेस्ट देना जरूरी है एटलीस्ट दो तारीख तक, जब तक exam स्टार्ट नहीं होते। मैं तीन तारीख से नया बैच स्टार्ट कराऊंगा, हंड्रेड परसेंट स्टार्ट कराऊंगा, मैंने कह दिया आपको, ठीक है। बस एमटीएस तक के लिए, स्टार्ट होने तक के लिए रुकेंगे, ठीक है। आंसर है इस क्वेश्चन का प्रेसिडेंट, इस क्वेश्चन का आंसर है। उम्मीद है चार में से चार लाए हो। अब हम करने वाले हैं तीन में से हैट्रिक चैलेंज। ये हमारा हैट्रिक चैलेंज जो है फाइनल चैलेंज होगा, ठीक है। हैट्रिक चैलेंज फाइनल चैलेंज है। इंडियन म्यूजियम जो है कौन सी स्टेट में है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Where is Indian museum located, बताइए इंडियन म्यूजियम कहाँ पे लोकेटेड है। चलिए तो इंडियन म्यूजियम कहाँ पे लोकेटेड है दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना। अच्छा क्वेश्चन है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि इंडियन म्यूजियम कहाँ पे लोकेटेड है, वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है। दूसरा क्वेश्चन हैट्रिक चैलेंज है, तीन क्वेश्चन में से तीन क्वेश्चन सही हो, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, बताइए। ओरिजिन की अगर मैं बात करूं, म्यूजिक का ओरिजिन कहां से हुआ है? सर आप जो बोलते हो वो नहीं करते, ऐसा क्या बोला मैंने जो नहीं किया, बताइए ऐसा क्या बोला मैंने? एटलीस्ट हर चीज जो है स्पेसिफिक जो चीज़ें बोली हैं वो सारी करी हैं। टेस्ट का बोलता हूँ टेस्ट ही करा रहा हूँ, बाकी चीज़ मैं बोलता ही नहीं। आंसर है इस क्वेश्चन का सामवेद। तीसरा क्वेश्चन देखिए, सागा दवा फेस्टिवल जो है कौन सी स्टेट का? आप सभी मेरे टेलीग्राम पे जाना, पेपर के आखिरी दिनों में अगर आप सौ चैप्टर में से बीस चैप्टर पढ़ गए ना, सिलेक्शन ले गए। सिलेक्शन क्या उतना ले गए जितना चाहिए। सिक्किम इस क्वेश्चन का आंसर है तीन क्वेश्चन आपने करे, ठीक है। ध्यान रखना जो भी बच्चा देख रहा है, मैं आपको सिर्फ एक ही चीज की सलाह दे सकता हूँ, वो है सौ चैप्टर पढ़ने की सलाह। क्योंकि अभी अगर आप ये जो सौ चैप्टर है इसमें से देखो सारे चैप्टर इसी एक पीडीएफ में है और ये मेरे Telegram Aman sir wifistudy official पे अवेलेबल है। इवन दो हज़ार करंट अफेयर भी अवेलेबल है, रिवाइज करने हैं तो, ठीक है। Telegram Aman sir wifistudy official पे जाओ, इन सौ चैप्टर को उठाओ, इसमें से आप जो है ना स्पेसिफिक क्वेश्चन, स्पेसिफिक चैप्टर पढ़ो, जो जो आपको लगता है कि काफी होंगे। बीस चैप्टर एटलीस्ट पढ़ लो। अगर आप आखिरी के पांच दिन में भी कवर करना चाहते हो ना, तो यार दो दो चैप्टर भी अगर अच्छे से पढ़ोगे तो आपके तीन तीन चैप्टर, चार चार चैप्टर भी अच्छे से पढ़ोगे तो आपका बहुत चैप्टर कवर हो जाएगा। एक दिन में चार चैप्टर नहीं पढ़ सकते क्या? बच्चे तो दस पढ़ ले रहे हैं। आखिरी समय में ये ना सोचो कि कुछ ना हुआ, ये चैप्टर के पीडीएफ में से चैप्टर उठाओ, ये पढ़ के जाओ, बहुत कुछ हो जाएगा। और जिसके पास समय है वो तो पूरे सौ चैप्टर पढ़ लो। ये रामबाण है, ये आखिरी मौका है सौ चैप्टर जिससे आप सिलेक्शन ले सकते हो, क्योंकि बच्चा पूरे साल पढ़ रहा है, हर एक वीडियो थोड़ी रिवाइज करेगा बार बार। ये कंटेंट ही ऐसा है जिसमें सब कुछ दे रखा है जो आपने पहले कभी किसी से भी पढ़ा हो, किसी भी टीचर से, मुझसे पढ़ा हो, दो सालों में, तीन सालों में, वो सारे चैप्टर इसमें डाले गए हैं। History, polity, geography, economic science, आगे तक कोई एग्जाम होगा, एसएससी ने कैलेंडर दे दिया, मैं आपको गारंटी देता हूं मेरे इस कंटेंट के अलावा कोई कंटेंट की जरूरत नहीं है, ठीक है। इस Telegram Aman sir wifistudy official पे अवेलेबल है, इस कंटेंट के अलावा किसी और कंटेंट की जरूरत नहीं है। कंटेंट फॉर्म में अगर देखा जाए, क्लासेस फॉर्म में तो कुछ भी ले लो यार, क्लासेस तो आप सारी लें, ठीक है। सेशन को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं आपसे शाम को सात बजे। Till then good bye. सौ चैप्टर पढ़े, नो your state की सीरीज पूरी देख लें और पेपर में जाएं फिर, ठीक है। टेस्ट देने शाम को सात बजे जरूर आए। धन्यवाद।